Nadeem ने जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता ओलंपिक्स में, लेकिन उसके बाद जो है वो सिर्फ और सिर्फ पैसे के पीछे भागते हुए हमें दिखाई दी। और हमने सुनने में यही आ रहा है कि छोटे भाई को भी तैयार कर रहे हैं कि भाईजान आप भी तैयारी पकड़े, फेंकना तो सिर्फ नेज़ा ही है ना। और अब वो Diamond League में कहीं नज़र नहीं है, जहां पर Neeraj Chopra जो कि इनके कंपेटिटर थे ओलंपिक्स में भी, उन्होंने हिस्सा लिया और बाद में जो एक उन्होंने ट्वीट किया, जो पिक्चर हमारे सामने आई, वो फ्रैक्चर हाथ के साथ वो Diamond League खेलने गए क्योंकि उनका फ़र्ज़ है खेलना और इसी तरह से इंप्रूवमेंट भी आती है। लेकिन Arshad Nadeem वो क्यों नहीं खेलने गए, इसकी क्या वजूहत है? आया कोई निजी मसरूफियात थी या फिर इनको कोई मसले मसाइल फिटनेस के थे, कोई ऐसी फटीग थी? आकिब कुरैशी साहब, ऐसी कोई खबरें हैं, अगर कोई बात हुई हो आपकी मैनेजमेंट से या कोई उनके पर्सनल कोच से या कोई उनके पर्सनल मैनेजर से जो आजकल उनको आगे लगाए हुए हैं, क्या कहना है उनका?
देखें हमजा, बेल्जियम में जो है ना ये वर्ल्ड Diamond League हो रही थी और इसमें Arshad Nadeem ने जो है वो इनिशियली तौर पे पार्टिसिपेट करना था आफ्टर ओलंपिक्स, लेकिन आ, कुछ दिन पहले जो है उन्होंने अपनी पर्सनल रीजंस को वजह बताते हुए जो है इससे दस्तबरदारी का ऐलान किया है। और अब Neeraj Chopra जो कि जिन्होंने 87.86 की थ्रो फेंक कर सेकंड पोजीशन हासिल की थी और जो फर्स्ट नंबर पे आए वो एंडरसन पीटर्स थे। और ओलंपिक्स में भी आपको याद होगा यही तीन चार नाम घूम रहे थे कि इनके साथ ही मुकाबला होगा, लेकिन जो Arshad Nadeem का ना जाना ये एक बड़ा जो है वो फैंस के जहन में सवालिया निशान बन गया है कि क्यों नहीं जा रहे वो, उन्होंने जो वो पैसे ज़्यादा इकट्ठे कर लिए हैं। ये सारे मामले पे मुझे एक वो मीम याद आ गई सोशल मीडिया पे मैंने देखी, वो कहते हैं कि आजकल के दौर में जो है वो Arshad Nadeem वाहिद बंदे हैं जिनसे अगर कोई पैसे मांगे तो वो ये नहीं कह सकते मेरा हाथ तंग है। <laughs> तो मतलब वो एक तो उनको इनामात भी काफ़ी मिल रहे हैं, वो एक सुपरस्टार भी बन गए हैं, लेकिन ये लीग छोड़ने का मकसद मुझे बज़ाहिर जो है वो कुछ समझ नहीं आया, क्योंकि उनकी इंजरी का जो मामला था वो उनके जो डॉक्टर असद अब्बास शाह के मुताबिक वो काफ़ी हद तक हल हो चुका है। और इंजरी ज़्यादा तब सही तब भी होती है जब आप उसको कंटिन्यूटी या वर्किंग में लेके आएंगे। अगर आप उसको ठंडा कर देंगे तो उसके बाद आपकी इंजरी, स्पेशली ये जो सोलो एथलीट्स होते हैं, आप क्रिकेट या फुटबॉल की इंजरीज थोड़ी सी डिफरेंट होती हैं, इस तरह की जो इंजरीज होती हैं वो डिफरेंट होती हैं जिसमें आपका सारा बाजू सिर्फ एक आपके बॉडी पर लगना है या एक बॉडी पार्ट पर लगना है। तो ये इन्होंने क्यों छोड़ा, क्यों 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 नहीं छोड़ा, ये उन वो ज़्यादा बेहतर जानते हैं। लेकिन आ, मुझे लगता है कि वो कहीं ना कहीं जाके अभी थोड़ा सा आराम करना चाहते हैं। मुझे ये भी पता सुनने में आ रहा है कि वो अगले एक साल तक मज़ीद आराम करना चाहते हैं। अब वो आराम क्या करना चाहते हैं, किस तरह करना चाहते हैं, क्यों करना चाहते हैं, ये वो ज़्यादा बेहतर वही बता सकते हैं।
अहमद सही साहब, आपको देख के लग रहा है कि आप जैसे Arshad Nadeem को डिफेंड करने जा रहे हैं यहाँ पर कि उनका आराम करने का हक बनता है, चूंकि इतना पैसा मिल गया है, अब उसको काउंट करने में थोड़ा टाइम तो लगेगा और अकेले ही वो हैं क्योंकि जिस गांव में उनका घर है वहाँ पर आसपास कोई बैंक भी नहीं, तो सारा कैश जो है वहीं पर रखना है। तो मुझे लग रहा है आपके फेस से कि आप डिफेंड करना चाह रहे हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, मेरा ख्याल है कि इस कौम के पास वैसा ही ज़ाहिर है कि हीरोज़ बहुत ज़्यादा कम हैं और जब कोई बंदा हीरो बन जाता है तो मेरा ख्याल है कि उसका जो एक हीरो का स्टेटस है उसको प्रिजर्व करने के लिए, उसको सेफ गार्ड करने के लिए ज़रूरी है कि उनकी कामयाबियों को सेलिब्रेट किया जाए।
हम्म।
और अगर एक प्लेयर जो है वो इंजरी की वजह से नहीं खेल पा रहा तो उस प्लेयर की जो बॉडी है वो ज़्यादा बेटर ये बता सकती है कि उसने हिस्सा लेना या नहीं लेना। गो के एक प्रोफेशनल के तौर पर उनको इस Diamond League में हिस्सा लेना चाहिए था, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अगर वो नहीं हिस्सा लेना चाह रहे तो मेरा ख्याल है कि इस की बुनियाद पे उनके ऊपर कोई तनकीद शायद नहीं बनती उस तरह से, क्योंकि उन्होंने जो कामयाबी पाकिस्तान को दिलाई है पेरिस के अंदर, वो मेरा ख्याल है कि वन फॉर the ages था। तो hats off to Arshad Nadeem.
ठीक है जी, Arshad Nadeem बहरहाल जो स्टार्ट में मैंने जो बात की है वो कतन कोई उसमें टॉन्ट वगैरह नहीं था। वो इसी तरह के जिस तरह से हीरो की बात की कि Arshad Nadeem नो डाउट हमारे हीरो हैं और हम चाहते हैं कि वो ग्राउंड में रहें, ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो पाकिस्तान के लिए खेलें, पाकिस्तान का नाम रोशन करें। तो बहरहाल हीरो तो वो हैं।